तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं my mechanical support. दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं, अगर कम खर्चे में घर को एक अच्छा फिनिश देना चाहते हैं नए दीवार में, अगर आप चाहते हैं कि distemper कम लगे, ये हमारा distemper मैं आपको दिखा देता हूं। ये जो है वो 20 लीटर का distemper आपको 800 कुछ रुपए मिल जाएगा। ये बर्जर का distemper है और फास्ट येलो कलर है। आप चाहते हैं कि इस distemper की खपत कम हो तो उससे पहले एक तरीका है जिसे मैंने यूज किया है। आपको ये बिल्कुल सादा दीवार था, ये नया दीवार था, इसमें हमने दो कोट इस birla white cement को घोल करके लगाया है पहले। आप देख सकते हैं पूरे दीवार में मैंने घोल करके birla white cement लगाया है। दो कोट लगभग जो है वो आप लगा सकते हैं, लेकिन हमने एक ही कोट लगाया है birla white cement का। ये देखिए, ये एक सौ चालीस रुपए का पड़ा था मुझे, एक सौ साठ एम आर पी है। ठीक है, अच्छे तरीके से घोल किस तरह से घोलते हैं birla white cement को और दीवार पे लगाते हैं, हमारे चैनल पे है, उसको देख सकते हैं। चैनल को अगर विजिट करते हैं तो आपको सारी वीडियोस जो है वो मिल जाएंगी। और आप इस तरह से जो है वो, और उसके बाद में, उसके बाद में देखिए सिंगल कोट में ही जो है वो कितनी अच्छी जो है वो फिनिश आने लगी। ये जब सूखेगा तब अच्छे तरीके से बिल्कुल दिखेगा, इसमें पुट्टी वगैरह कुछ भी नहीं किया गया है। ठीक है, और इसको फिनिश करके मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से फिनिश करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हमने एक कोट white cement का लगाया है, आप चाहे तो दो कोट लगाएंगे तो और ज्यादा फिनिश आएगा। और उसके बाद में हमने जो है वो फर्स्ट कोटिंग जो है वो अब distemper का हम लोग लगा रहे हैं। सूखने के बाद में जब ये सूख जाएगा तो दोबारा कोट जो है वो लगाएंगे। दोनों कोट किस तरह से लगाया जाता है उसका भी वीडियो हमने जो है वो अपने चैनल पर डाल दिया है। सही तरीका क्या है दो कोट लगाने का, क्योंकि अगर दो कोट लगाते हैं और उसका हमें फायदा नहीं मिलता है तो कोई जो है वो जरूरी नहीं है कि दो कोट किया जाए। अगर फायदा मिले तभी करना। और किस तरह से सही तरीका है, किस तरह से किया जाता है, हमने अपने चैनल पर ऑलरेडी जो है अपलोड कर दिया है दोस्त, तो वहां जाकर के भी आप देख सकते हैं। और पेंटिंग से जुड़ी हुई कोई भी जानकारी आपको चाहिए डायरेक्ट कमेंट बॉक्स में कमेंट करके उसका आंसर ले सकते हैं। फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय जवान, जय मैकेनिकल। धन्यवाद दोस्तों।